Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 17 और 18 जुलाई के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में किस एयरपोर्ट पर भारत की पहली संपर्क रहित कार पार्किंग बनाई गई है? ऑप्शंस हैं Indira Gandhi international airport, Kochi airport, Hyderabad airport और लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट। तो हैदराबाद एयरपोर्ट पर भारत की पहली संपर्क रहित कार पार्किंग बनाई गई है। ये कार पार्किंग का जो पेमेंट होता है वो किसी इंसान को कांटेक्ट में आए बगैर ही प्रीपेड खाते से लिंक्ड आरएफआईडी पोर्ट पर। आरएफआईडी का फुल फॉर्म है रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन, भेज दिया जाता है। ये कुछ कुछ फास्ट टैग जैसा ही है। इस टैग को कार के फ्रंट विंड पर लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क 2020 में भारत किस स्थान पर है? ऑप्शंस हैं फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ। तो ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क 2020 में भारत का स्थान तीसरा रहा है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी तीसरा सही है। इस इंडेक्स को कसमैन और वेकफील्ड ने जारी किया है। ये इंडेक्स दर्शाता है कि कंपनियों के लिए मोस्ट सुटेबल देश कौन सा रहेगा जहां पर ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट डाल सकते हैं। इस इंडेक्स में फर्स्ट रैंक चाइना की है और सेकंड पे है यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस बीमारी की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी दी है? ऑप्शंस हैं चेचक, निमोनिया, कैंसर और एड्स। तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने निमोनिया की पहली स्वदेशी वैक्सीन को मंजूरी दी है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी निमोनिया सही है। प्रेजेंट टाइम में हमारे हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन हैं। इन्होंने हाल ही में एक बुक लॉन्च की थी जिसका नाम है कोविड कथा। और डॉक्टर हर्षवर्धन को हाल ही में डब्ल्यू एच ए के कार्यकारी परिषद के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं 15 जुलाई, 16 जुलाई, 17 जुलाई और 18 जुलाई। तो 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया जाता है, तो इसमें उत्तर सी ऑप्शन 17 जुलाई सही है। आपको बता दूं कि 15 जुलाई को वर्ल्ड यूथ डे मनाया गया था, जिसका थीम था skill for a resilient youth.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रहा पोबा रिजर्व फॉरेस्ट किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस है असम, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश या मणिपुर। तो हाल ही में असम सरकार ने पोबा रिजर्व फॉरेस्ट को वन्य जीव अभ्यारण्य में बदलने की घोषणा की है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए असम सही है। अभी हाल ही में असम के चीफ मिनिस्टर सर्बानंद सोनोवाल ने पोबा रिजर्व फॉरेस्ट को, जो धेमाजी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अपग्रेड करने की घोषणा की है। असम में उपस्थित इम्पोर्टेंट कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में Chakrashila wild life sanctuary, Borail wild life sanctuary है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने गुमशुदा बच्चों का पता लगाने के लिए ऑपरेशन मुस्कान कोविड 19 की शुरुआत की है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, असम या आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश सरकार ने गुमशुदा बच्चों का पता लगाने के लिए ऑपरेशन मुस्कान कोविड 19 शुरू किया है। ये ऑपरेशन एक सप्ताह तक चलाया जाएगा। इसके तहत गुमशुदा बच्चों का कोविड 19 टेस्ट कराया जाएगा। आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं और गवर्नर विश्वभूषण हरिचंदन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सूरीनाम का राष्ट्रपति किसे चुना गया है? ऑप्शंस हैं Joko Widodo, Andrzej Duda, Chandrika Prasad Santokhi और एडवर्ड फिलिप। तो चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो भारतीय मूल के हैं, सूरीनाम के राष्ट्रपति बने हैं। सूरीनाम साउथ अमेरिका के नॉर्दर्न पार्ट में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी पैरामरीबो है और इसके पड़ोसी देश गुएना, ब्राज़ील और फ्रेंच गुएना है। और दूसरे ऑप्शंस की बात करें तो जोको विडोडो इंडोनेशिया के राष्ट्रपति हैं, एंड्रेस डूडा अभी हाल ही में पोलैंड के नए राष्ट्रपति बने हैं और एडवर्ड फिलिप ने अभी हाल ही में फ्रांस के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने विश्व की सबसे सस्ती कोविड 19 डायग्नोस्टिक किट कोरोश्योर विकसित की है? ऑप्शंस हैं IIT Kanpur, IIT Delhi, IIT Bombay और आईआईटी तिरुपति। हाल ही में आईआईटी दिल्ली ने सबसे सस्ती किट कोरोश्योर डेवलप की है, जिससे कोविड टेस्ट आरटीपीसीआर, जिसका फुल फॉर्म है reverse transcription polymerase chain reaction.
का जो खर्चा आता था वो कम हो जाएगा। इसे रमेश पोखरियाल, जो एचआरडी मिनिस्टर हैं, इन्होंने लॉन्च किया है। दूसरे ऑप्शंस की बात की जाए तो आईआईटी कानपुर के द्वारा हाल ही में अल्ट्रावायलेट सैनिटाइजिंग डिवाइस डेवलप की गई थी, जिसका नाम शुद्ध रखा गया था। आईआईटी बॉम्बे ने क्वारंटाइन मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया था, जो पेशेंट को ट्रैक करेगा। और आईआईटी तिरुपति ने हाल ही में एयर पॉल्यूशन ऐप लॉन्च किया था, जो एयर पॉल्यूशन को डिटेक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2020 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं एन चंद्रशेखरन, जेम्स टाइकलेट, वेद प्रकाश दुदेजा और ऑप्शन डी बोथ ए और बी। तो एन चंद्रशेखरन और जेम्स टाइकलेट, इन दोनों को ही 2020 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इसमें ऑप्शन डी बोथ ए और बी दोनों सही हैं। N Chandrasekaran Tata and sons के चेयरमैन हैं और जेम्स टाइकलेट प्रेसिडेंट और सीईओ हैं लॉकहीड मार्टिन कॉरपोरेशन के। इसमें ऑप्शन सी वेद प्रकाश दुदेजा की की जाए बात तो इन्हें अभी हाल ही में infra business of the year का अवार्ड मिला था। लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एचसीएल टेक्नोलॉजी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं वर्तिका मल्होत्रा, रोशनी नाडार, गीता अरोड़ा या सीमा नायक। तो अभी हाल ही में रोशनी नाडार को एचसीएल टेक्नोलॉजी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी रोशनी नाडार सही है। एचसीएल की बात की जाए तो एचसीएल की स्थापना 11 अगस्त 1976 को ही थी। इसका मुख्यालय नोएडा में उपस्थित है। तो ये थे आज के important question. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.